हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं और आज आपके लिए मैं लेके आया हूं एक्सप्लेनिंग द टेक का दूसरा एपिसोड। इस एपिसोड में हम बात करेंगे friends camera under the display की। आपको पता होगा कि कल samsung ने एक patent जारी किया है फ्रेंड्स, जिसके तहत वो बोलते हैं कि display के अंदर, display के नीचे वो camera लगा देंगे और उस camera को यूज करेंगे सेल्फीज लेने के लिए और camera आपको ऊपर से नहीं दिख पाएगा। क्या ये पॉसिबल है? कैसे ये पॉसिबल हो पाएगा? आपको पता होगा कि 2017 में आपको काफी सारे bezel-less phone देखने के लिए मिले हैं और काफी सारी कंपनीज ये आके मैं बोलूं बहुत सी कंपनीज ऐसी हैं जो ट्राई कर रही हैं कि पूरा फोन को आगे से bezel-less बना दिया जाए, पूरा display display आगे बच जाए, जो भी camera, fingerprint sensor और बाकी सब सेंसर्स हैं वो display के नीचे या इधर उधर चले जाएं। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं इन्हीं सब चीजों के बारे में और मैं आपको बताऊंगा कि कैसे camera को display के अंदर लगाया जा सकता है। तो अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो आप हमारे साथ इस वीडियो में जरूर बन रहिएगा। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है फ्रेंड्स तो अभी आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि ये पहली बार नहीं है कि किसी कंपनी ने patent फाइल किया है camera को display के अंदर लगाने का। मैं आपको बता दूं काफी सारी कंपनीज इंक्लूडिंग सोनी, एप्पल, ये सब पेटेंट्स वो पहले भी फाइल कर चुकी हैं 2012, 2015 और काफी टाइम से ये सब पेटेंट्स चलते आ रहे हैं फ्रेंड्स, लेकिन अभी तक ये पॉसिबल नहीं हो पाया है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कुछ ऐसी पॉसिबिलिटीज जिसके तहत ये किया जा सकता है। सबसे पहली पॉसिबिलिटी मैं आपको बताता हूं फ्रेंड्स, आपको पता होगा कि आपकी screen का एक रिफ्रेश रेट होता है। आप मान लीजिए कि आपकी screen का रिफ्रेश रेट 50 हर्ट्ज है, उसके अनुसार आपकी screen एक सेकंड में 50 टाइम्स ऑन होती है और 50 टाइम्स ऑफ होती है, जो कि काफी तेज है, इस वजह से आप उसको देख नहीं पाते। लेकिन अगर आप camera के अंदर कुछ ऐसा यूज करें फ्रेंड्स, उसको इतना तेज बनाया जाए कि उस जब वो इनएक्टिव होती है screen और screen को ऐसा ट्रांसपेरेंट बना दिया जाए कि जब वो screen इनएक्टिव है उस टाइम पर जो camera है वो आपकी पिक्चर क्लिक करेगा और काफी सारे टाइम्स पर वो फोटो लेके तीन चार बार वो फोटो लेके उसको ज्वाइन करेगा सॉफ्टवेयर के थ्रू और आपको दे देगा एक ऐसी फोटो जो कि बहुत अच्छी होगी, लेकिन आपको camera नहीं दिख पाएगा display के अंदर फ्रेंड्स। display के नीचे camera को यहाँ पर फिट किया जाएगा और display को बनाया जाएगा ट्रांसपेरेंट ताकि camera ऊपर देख सके लेकिन हम camera को ना देख सकें। तो यहाँ पर काफी इंटरेस्टिंग ये एक ऑप्शन है फ्रेंड्स, बहुत अच्छा होगा अगर ये आ जाएगा फोन्स के अंदर। पूरा bezel-less phone आपको उसके बाद देखने के लिए मिल जाएगा। आपको पता होगा कि सेंसर्स वगैरह को भी इस तरह से ही screen के अंदर फिट किया जा सकता है और पूरा ऊपर की तरफ आपको display देखने के लिए मिलेगा। एक और कंसेप्ट जो इसी पर बेस है फ्रेंड्स, अगर आप camera को अंदर लगाना चाहते हैं display के और आप चाहते हैं कि पूरा display आपको दिखे, camera ना दिखे, आपको पता होगा फ्रेंड्स कि आपके screen के अंदर काफी सारे पिक्सल्स होते हैं, मिलियंस ऑफ पिक्सल्स आपकी screen पर होते हैं। अगर मैं फुल एचडी screen की बात करूं फ्रेंड्स, 1080 इंटू 1920, जैसा कि आपको पता है कि फुल एचडी screen की रेजोल्यूशन होती है, इतने पिक्सल्स आपको अपनी screen पर देखने के लिए मिलते हैं। तो वहां पर अगर छोटे-छोटे होल्स के अंदर कैमरास और सेंसर्स को फिट कर दिया जाए, वो भी एक बहुत इंटरेस्टिंग ऑप्शन हो सकती है फ्रेंड्स। ऐसे भी ये करना पॉसिबल है, काफी सारी कंपनीज ये सब ऑलरेडी ट्राई कर चुकी हैं, तो हो सकता है ऐसा कुछ भी हमें देखने के लिए मिल सके।
अभी तक कुछ भी साफ नहीं है फ्रेंड्स कि Samsung कब ये अपने फ़ोन में लेके आ सकता है या कैसे वो करेगा। काफ़ी सारी ऑप्शंस हैं यहाँ पर इस चीज़ को करने के लिए, लेकिन यहाँ पर मैंने आपको बताई कुछ पॉसिबिलिटीज़। अगर वो होल्स के अंदर यहाँ पर फिट कर दिया जाता है फ्रेंड्स, आप इवन देख तक नहीं पाएंगे उस camera को या उन सेंसर्स को, लेकिन फिर भी वो आपके display के अंदर रहेंगे। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है फ्रेंड्स। उसी के साथ मैं आपको बता दूं कि जब आप वीडियो कॉल वगैरह करते हैं तो आपको बार-बार एक बार ऊपर की तरफ देखना पड़ता है, camera की तरफ, बाद में display के अंदर देखना पड़ता है। ये चीज़ों को, ये मुश्किलों को भी यहाँ पर सोल्व किया जा सकता है फ्रेंड्स, अगर camera जो है वो display के अंदर आ जाए। आप डायरेक्टली देख सकते हैं screen के अंदर और आपकी आंखें भी हमेशा camera पर रहेंगी और display पर भी रहेंगी। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है फ्रेंड्स। screen की अगर मैं बात करूं, अगर screen को ट्रांसपेरेंट बनाया जाता है, कुछ ऐसा screen के साथ किया जाएगा कि जो लाइट है बाहर से आ रही है वो अंदर तो जाए, लेकिन एक बार जो लाइट अंदर गई वो वापस से बाहर ना आ पाए। इससे क्या होगा कि हम जो कैमरास और सेंसर्स हैं वो अंदर display के अंदर लगे तो होंगे, लेकिन हम उन्हें देख नहीं पाएंगे। तो यही था फ्रेंड्स इस वीडियो के लिए। अगर आपको कुछ हेल्पफुल लगी है वीडियो, अगर आपको कुछ अच्छी लगी है वीडियो, तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आप ऐसी वीडियोस को और देखना चाहते हैं तो आप अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स।